गौरव जॉन नाम से यूटूब चैनल चलाने वाले गौरव सर्मा को दिल्ली पुलिस ने गिरफतार कर लिया है उनका एक पीडियो वाइरल होने के बाद पुलिस ने है कारवाई की इस वीडियो में गौरव अपने पालतू कुत्ते डॉलर को गौबारों के साथ बांद कर हवा में उडाते दिख रहे है विवाद भढ़ने के बाद गौरव ने हाला की यूटूब से वीडियो डिलीट कर दिया माफी विवांगी लेकिन पुलिस ने पसुकुरूरता का केस दर्ज करके मालवी नगर से उन्हें गिरफतार कर लिया कुछ दिन पहले गौरव जोन ने अपने यूटूब चैनल पर एक वीडियो अप्लोड किया था इसमें उनका कुट्टा डॉलर उनके साथ दिख रहा था गौरव उस कुट्टे के साथ धेर सारे हाइडरोजन गैस वाले गुबबारे भान देते हैं इसके बाद वो वीडियो में कहते हैं तो अब मैं डालर को उड़ाने वाला हूँ यह कहकर वो गुबबारों को हवा में छोड़ देते हैं गुबबारों के साथ कुट्टा भी हवा में उड़ने लगता है यह वीडियो सेयर होने के साथ ही वाइरल हो गया गौरव ने अपने इस्टाग्राम स्टोरी पर भी कुछ वीडियो सेयर किये थे इसमें वो कुट्ते डॉलर को बिल्डिंग के तीसरे फ्लोर तक उड़ाने की बात कहते दिखते हैं इसी के बाद सोसल मीडिया पर लोगों ने उन्हें खुब खरीखोटी सुनाई लोगों ने कहा कि बेजबान जानवर के साथ ऐसी हरकत करने का उन्हें कोई हक नहीं कुछ लोग तो यहां तक कहने लगे कि पैसों के लिए ये कुछ भी कर सकता है अगर आप कुट्तों की देख भाल करना नहीं जानते तो उन्हें अपने फायदे के लिए इस्तमाल भी नहीं करें ये जानवरों की जिन्दगी को भी नहीं समझ सकते इसके चैनल पर मैं लगना चाहिए इनके खिलाब कड़ा एक्षन होना चाहिए डिलीट करके बोले आगे ऐसा कभी नहीं करूँगा विवाद जब ज़्यादा भढ़ गया तो गोरव ने अपने यूट्यूब चैनल पर एक और वीडियो पोस्ट किया इसमें कुट्ते को हवा में उडाने को लेकर सफाई दी तो नमस्ते गाइस मैंने कल ऐसी वीडियो डाली ती जिससे लोग काफी हर्ट हुए काफी उन्हें बुरा लगा देखके वीडियो स्टाट करने से पहले मैं बस एक अपने चोटा सा पॉइंट व्यू रखना चाहता हूं कि आप में से काफी लोग बोले सेफटी इशू के बारे में ऐसरे हां भार के content दिखते हैं तो हम influence हुजाते हो अघर की बोले से कला है है और बस मैं यही बोलना चाहूँ कि मैं भी एक पैट लवर हूँ और डॉलर और मेरे एक बहुत स्पेशल प्यार है मैं भी उसको एक बच्चे की तरह ट्रीट करता हूँ दावा किया की वीडियो पूरी सेफटी के साथ बनाया गया था लोग उनके ऐसे वीडियो देखकर प्रभावित नहीं हूँ ये भी कहा कि वो अब आगे ऐसे कोई वीडियो नहीं बनाएंगे उन्होंने कहा कि एक्चुली क्या है कि हम कभी कभार के कंटेंट देखते हैं तो हो जाते हैं जैसे मैं किसी से इंफ्लूएंस हुआ हूँ तो इंडिया के बच्चे मुझसे इंफ्लूएंस होते हैं इसी चक्कर में वो कांटेंट गलत चला गया ऐसा नहीं जाना चाहिए था इसके लिए मैं माफिय मांगता हूँ अगर आपको डॉलर वाला वीडियो बु पहुंची है तो मैं तहदिल से आपसे माफी मांगता हूँ यूटूबर गोरव जान के खिलाब पीपल फार एनिमल सुसाइटी के गोरव गुपता ने सिकायद की थी 21 माई के इस वीडियो में गोरव जान के साथ उनकी मा भी दिख रही है इसकी वजह से पुलिस ने उनकी मा के खिलाब भी सिकायद दर्ज की है गोरव और उनकी मा के खिलाब IPC की धारा 188 आपदा प्रबंदन अधिनियम और पसुक्रूरता धिनियम की धारा 11-1-a और 11-1-d के तहत केस दर्ज किया है गोरव राजस्तान के कोटा से हैं इन्होंने अपनी पढ़ाई दिल्ली से पूर किया था शुरुवात में इनके वीडियो कुछ कमाल नहीं दिखा पाए बाद में टैवल वीडियो और डेली ब्लागिंग शुरू कर दी इसके बाद चैनल चल निकला अब गोरव के यूट्यूब चैनल पर 4.1 मिलियन यानि की करीब 41 लाग से जादा फॉलोवर्स हैं गोरव इंस्टाग्राम पर भी काफी अक्टिव रहते हैं वहां उनके 6 लाग 40 अजार फॉलोवर्स हैं खास बात यह है कि गोरव ने अपने कुट्टे यानि डालर का इंस्टा पेज भी बना रखा है इस पर भी दो लाग से जादा फॉलोवर्स हैं लेकिन अब इसी डालर की वजह से वह सलाखों के पीखे हैं कलम की ताकत के लिए दिल्ली से बीरो रिपॉर्ट मैनेजमेंट एक और बालेटियर इपसी वी इसमें लगाय करें है इसके बार जो प्रेक्टिवस वीडियो पे था बारव शर्मा ना 27-year-old यूट्यूवर यूट्यूब यूट्यूब चैनल पे इसको डाला था अभी इंवेस्टिगेशन इसमें बाती इंवेस्टिगेशन अभी चलता है